लौक शाब से जानना चाहूंगा ब्रेक के उस पार दुबारा से की डॉक्साब नेडल टेक्णीक का आपने जिक्र किया लौक शाब दर्द कितना होता है इस टेक्नीक में दर्द बिलकुल ना के बराबर है यह होता ही नहीं है जिए आप ऐसा समझ लेजिए कि आपने हल किसी चूटी भरी किसी को जिए वह दर्द है इतना सब दर्द आपको निडिल लगने पर होगा अनिता दर्द नहीं होता है जिए बहुत बार पेशिंट ये कहता है कि सरके नीडल लगा दी क्या जिए वो खुद चेक करता है कि नाउस बिल्कुल जिनेगा और जब कि दर्द नीडल ले लेती है नीडल के साथ लगने के साथ नेकालने के साथ भिल्कुल लिज हो जाता है लोक्सा अभी के लिए दर्शक हमारे साथ जुड़े हैं भीकरनेर सिन नरिंद सिंह जी आपका बहुत-बहुत स्वागत है अपन कमर में निचले हिस्से में दर्द है उनके निचले हिस्से में दर्द होता है क्या कुले तक या पैर तक वह दर्द जाता है कमर में रहता है कमर में और कंदों में रहता है तो इसके लिए कभी तेरपि कर भाई नहीं नहीं से थोड़ी देर पर किली आराम आ जाता है कोई 2-4 इन के लिल्ख कर राध스ंगे हैं उस एरिया में जो दर्ध है उसके लिए उसको क्या क्या ऐकिस पॉश्चर में लेकर जाना क्यूं कि इस पॉश्यर्ट पता रहें कि कमर में में दर्ध और और बाई पी है तो मैं आपको यह बता दो किर्दी का मौसम चल रहा है तो आपने नजदे की तरफ से मिले फिस यह पास जाएं और उसका यह बता है पर यह को बचाएगा कि इस एरिया में जो दर्द है उसके लिए उसको क्या थैसाइस इस करना है आपको किस पॉश्चर में लेकर जाना क्योंकि जिस तरी के साब बता रहें कि कमर में डर्दों तरदी के मौसम में यह दर्द बढ़ जाता है सुबह सुबह अकड़न आती है और स्टिफनेस जिसे कहते हैं यह आ जाती है दर्द होता है और चलने फिनने उठने बैठे में भी परशादी होती है यह एक दर्द कभी भी बीच में आटक दे देता है तो इसके लिए आप एक फिस्टरपिस के पास जाए उसको यह चीज़ बताएं और उससे एक्सराइस घर के लिए सीखे और खुद करेवी से और वहां पर आप रेगुलर जाईए क्योंकि फिस्टरपी रेगुलर करने से जल्दी दर्द चला जाता है और बाई का जो दर्द है इस पर थोड़ा सा स होती है क्या वही निडल बार-बार हर मरीज पर काम में ली जाती है नहीं नहीं निडल का प्रयूक किया जाता है यह बहुत बड़ी शंका है लोगों को बताने क्यों डाउट रहता लेकिन मैं फिर भी इस क्लियर करना चाहता हूं कि जो नीडल है वो एक पेशन पे वन लगाई जी मैंने उसका टूट्वेंट किया और फिरो बैक उसको मुझा फेक्ट ना जी नीडल बार बार रियूज नहीं हो सकती ना नीडल स्टिराइल होती है वो स्टिराइल निकलती उसको एक बर यूज करते है उसी पेशन के उपर रिउस करता उसको बाद में उसको न इसको एक उटते हैं तो कमर में दर्द होता है किपने टाइम उर्यक तोड़े तीन साल वा थेृष ईण में दरद होता है कि पयाएद्य डरड़े relatoral हैkit कि प्ले को मैं आपको बहुत बहुत सिंपल सी चीज क्हता हूं सुब जबर अब वुटे हैं तब उठने से पहले जब आपकी निद्ध खुल जाए तब आप बेड पे लेटे रहे है और एक हाट पेंग लेलें आप बार्केट से मिलता है जो कि एलेट्रिकल होता वह अपने आप लाइट से गरम होता है अब उसको अपने पास रखे और उसको पांच मेंट गरम करके अपने बैक पे लगा ले बैक पे लगाने आप उसको दस में तक अपने बैक पर लगा के रखें और उसके बाद में एक एक सेसाइस है जो मैं आपको बोल रहा हूँ आप बोलने से उसको समझ के और घर पे कर सकते हैं आपको बिल्कुल सीधा लेटना, आप फर्स के बिल्कुल सीधे लेटे वे हैं, और दोनों पैरों को आप मोड लें, गुटने को आप दोनों पैरों के गुटने को मोड लें, और उसको उठा के आप अपने चेस्ट की तरफ चाती की तरफ लेकर के जाएं, और पांच तक उसको रोके रखें और दस बारी ये सुपह कर लें आप और इसको करके आप करवट लेके उठीएगा इस बात को ध्यान रखेगा कि शायद आप बिल्कुल सीधे लेटे वे होते और आप सीधे उठी आ जाते हैं ऐसे नहीं आईएगा आप करवट लीजिएगा उसके बहुत बहुत सवागे थे अपना सवाल पूछेए रूशा जार निर्च आपका सवाल एक बर दोबदा से दोर आई है पहुत जाँ धर होता है क्ल़ई हर्सा में दर्द करती है या सुब्ह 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 अब तो नृक्ष साब दर्द होते हूए कलाहिए हैं चैंशन को scholar सब्जाना और जब दर्द होता है यज अब ऊपर दर्द होता है तो आप उसमें एक बरतन ले इसके अंदर थोड़ा सा गुन-गुना पानी करें और उसके अंदर नमक ना डालें, उसके अंदर अपना कलाई को जहां तक इस वाले हिस्से तक आप डालके रखें, कलाई से थोड़े से उपर वाले हिस्से तक उसको डालके रखें, और थोड़ा-थोड़ा हाथ को लेफ्ट, राइट, लेफ्ट, राइट ये मुवमेंट करें, और ये मुवमिंट आपको 10 मिनट तक लगातार करने के हैं, और ये सुपह शाम करना है गुन-गुने बानी में. इसके बाद मैं आपको छोटी सी एक एक साहीस कर सते हैं, जिसको मैं आपको बताता हूं. आपको कलाई को ऐसे रखना है इस तरफ फेस करते वे इस तरफ फेस करते वे अंगुठे वाले हिस्से से आपको यहां पर एक हड़ी दिखेगी जो कि थोड़ी सी बड़ी वी होती है यहां पर आप इसको इस तरफ की तरफ मुव्मेंट देंगे और इस तरीके से आप इसको जो ये वाला हिस्सा है यह आपका रिलीफ होगा आपको अपनी हटी को खुद मोबिलाइज कर सकते हैं और ऐसे करने से आपका पर चला जाएगा यह आपको पांस सेकंड तक करना है इस तरीके से पांस सेकंड तक करें फिर छोड़ दें और सुभेशाम दुश्वारी करने एपी बीसी इसका नाम होता है एडवांस पोश्चल बाया मेकेनिकल करेक्शन मतलब कि हम पॉश्चर को करेट करते हैं क्योंकि जब भी हमारा बॉड़ी में जॉइंट में दर्द आएगा मतलब वो अपनी जगह से हड़ी फोड़ी से किसकी है अब वो ज्यादा किसकी आपको दर्द आएगा तो उस पॉश्चर को हम के ज़ हैं जब वो पॉश्चरःग को जाएगा अपको ज तो यह एक पी बीसी टिक्निक है जिसमें हम इस एडचेस्टर का यूश करते हैं कि मेरे पास है एडचे इस एड़जेसर से हम क्लिक करते एजिसकी मालनिये कि जैसे अभी रहोने का बताया, एक पुछा के लिए, तो क्लाई के लिए हम क्या करते हैं, यह वाली हड़ी जो मैंने बताई आपको बड़ी थी, इस वज़े से यहाँ पर पे न होता है, और यहाँ पर गप कम हो जाता है, हम इसको इसको उसको पर यूस करते हैं, और हम इसको परेस करते हैं, तो यह प्रेस करने से इसने एक फोर्स दिया मेरी बॉन को और उसको पुछ पूदीशन पे लेकर ना हर बोन का अपना अपना बॉड़ी के अंदर एक पॉदिशन होती है, उस पुदीशन से अगर बॉन थोड़ी सी भी हिल जाती है, तो दर्द होता है, हम जो वो चीज अपनी पॉदीशन पर वापस आ गई तो आपका दर्द चला जाएगा और देखिए अच्छी बात यह है कि हमें बोन को सेट करने के लिए अपरेशन नहीं करना पड़ रहा है को चीरफार नहीं करना पड़ रहा है सिर्फ नॉमली में उपर से गया मैंने ये इस तरह किसे लिए बहुत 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 शुक्रिया डॉक्साब अभी कि लिक दर्शक मारे सा जुड़े है बिल्कुल शॉर्ट में अंसर चाहूंगा जतन जी हमारे साथ अलवर से जतन जी आपका बहुत-बहुत-बहुत-बहुत सवाल पूछे जतन जी अपना सवाल पूछे लगता है कि रॉक्साब उनका संपर्गम से कट गया एक और दर्शक मारे साथ जुड़े हैं जीते इंद्र जी है जैपूर से जीते इंद्र जी आपका बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत- बहुत ज्यादा दर्द होता है बहुत समय से हो रहा है तो कुछ उपचार चाहते हैं आपसे बिलकुल शॉट छॉट बहुत बचार बताता हूं आप दिन में तीन-चार बारी आदे-ादे घंटे के लिए बोतल में गरम पानी भरके उसे सिकाई करें जमीन पर ना बैठें आल तो युद्री महत्तपूर्ण जानकारी सभी दर्शकूं को देने हैं तो दर्शकूं अगर आप भी जानना चाहते हैं अपनी बिवारी से संबंदित कोई भी जवाब तो आप भी हमें कॉल कर सकते हैं हमारा इमेल अडिया हैल्थ फॉर्स्ट फॉर्स्ट फॉर्स एडेट प्रोड़ साथ